जो मैं चाहता हूं आपके कमेंट्स के आधार पे, कई लोगों ने, कुछ लोगों ने यह भी कहा है कि महाराज आप कथा करते हैं, कथा करते हुए बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन एक दो कमेंट बहुत अच्छे लगे कि वो कह रहे हैं मैदान में आइए, मैदान में। मैदान कहाँ है? वो चाह रहे हैं मैं चुनाव लड़ूं, वो चाह रहे हैं कि मैं, चाह रहे हैं, युवा हैं, बड़े जोश में हैं, और मैं चाहता हूं कि युवाओं में जोश बना रहे, क्योंकि युवाओं का जोश हमारी कंट्री को आगे ले जाएगा। जितने भी यंगस्टर्स होते हैं ना, उनमें पावर होती है और उनकी पावर कंट्री की पावर होती है। मैं युवाओं से एक बात और कहूंगा, सुन लो, हर पार्टी का व्यक्ति युवाओं की बात करता है, युवाओं की बात करता है। कोई भी पार्टी हो, मैं, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा हूं, सब पार्टी युवाओं का नाम लेती है, लेकिन युवाओं से सिर्फ वोट लेने के लिए युवाओं का नाम लेती हैं। बाद में क्या होता है युवाओं का, क्या यूज होता है युवाओं का? आज वो युवा सड़कों पे हैं, उन युवाओं से यह नहीं पूछा जा रहा है कि तुम रो क्यों रहे हो भाई, तुम भी तो इसी देश के नागरिक हो, परेशान क्यों हो तुम? कोई पूछने वाला नहीं। बस जब चुनाव आएगा तो सब पूछेंगे, युवाओं की जरूरत है। तो युवाओं ने जो मुझे आइडिया दिए हैं कि महाराज आप मैदान में आइए, काफी बड़ी संख्या में लोगों ने मुझसे कहा है, कमेंट कहा, कमेंट में लिखा है उन्होंने, जो मैंने कल कहा था आप सलाह दीजिए, उन्होंने मुझे सलाह दी है। अधिकांश लोग ये चाहते हैं कि हम चुनाव लड़ें, और आपने मेरे पहले इंटरव्यू देखे होंगे, मैं पहले ही मना कर चुका हूं कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, लेकिन सिर्फ ये कहा है कि चुनाव नहीं लड़ूंगा। आप मेरी बात पे ध्यान दीजिए, मैंने ये कहा है कि चुनाव नहीं लड़ूंगा। अब युवाओं की बारी है, अब यहां पर युवाओं का समय आ गया है। मैं चाहूंगा युवा इस बात को समझे कि हमें अब आगे बढ़ना है, और थोड़ा नहीं बहुत आगे बढ़ना है। मैं युवाओं से यह चाहूंगा, 4 नवंबर को, वैसे मैं आ रहा हूं इसी महीने की 15-20 दिन, 20-22 दिन और रह गए, 20-22 दिन बाद मैं भारत पहुंच रहा हूं, और भारत पहुंच के इसी चीज को और आगे बढ़ाऊंगा। पहली बात मैं आप सबको बता दूं जो आज मुझे आपको बतानी है। अधिकांश लोगों ने कहा है कि पार्टी बनाइए, चुनाव लड़िए। मैं आपकी बात कुछ मानूंगा और कुछ नहीं मानूंगा। क्या मानूंगा सुनिए ध्यान से। चुनाव नहीं लड़ूंगा। कई लोग मेरे से कह रहे कथा, एक दो लोगों ने बीच में सलाह दी, महाराज आपकी कथा बहुत अच्छी है, अगर आप कथा छोड़ देंगे तो जो युवाओं को आपकी कथा और सत्संग से कुछ मिलता है उससे वो वंचित हो जाएंगे। याद रखिए, देवकीनंदन जब तक रहेगा, ये शरीर रहेगा, जब तक ठाकुर जी चाहेंगे मैं कथा ही करूंगा, भागवत ही करूंगा, चुनाव नहीं लड़ूंगा। मेरा काम मुझे ठाकुर जी ने जो दिया है बहुत प्रिय है। अभी भी उसी कार्य को करने के लिए तो मैं आया हूं, यहां जो बैठा हूं अमेरिका, उसी, अदरवाइज तो मुझे अगर चुनाव लड़ना होता तो मैं वहां होता भारत में। मैं यहां बैठा हूं क्योंकि मुझे कथा करनी है। लेकिन इतने लोगों की जो हम लोग इतने सांसदों के द्वारा जो हमें इग्नोर किया जा रहा है, उससे ऐसा लग रहा है जैसे हमारा बहुत बड़ा अपमान हो रहा है, बहुत बड़ा अपमान हो रहा है। और मेरा ही अपमान नहीं हो रहा है, ये अगर मैं कहूं तो ये सभी लोगों का अपमान हो रहा है। जो भी लोग इन आंदोलन को कर रहे थे, ये उन सब का अपमान हो रहा है। पर अब करें क्या, कोई सुनने वाला ही नहीं है, और सुनने वाला नहीं है तो अब किसको सुनाए? सुनता मेरी कौन है, किसे सुनाऊं मैं? अब हमें, क्योंकि जिनसे उम्मीद थी, जिनको सुनाना था, उन्होंने तो सुनना बंद कर दिया। जानते हो ये हालत हमारी क्यों हुई? एक कहानी सुनाने का मन कर रहा है, मैंने भी कहीं से सुन पढ़ी, सुनाऊं? सुनो। एक कसाई था, एक कसाई था, कसाई, और वो रोज, कसाई का मतलब आप समझ गए, वो कबूतर लाता, काटता, उसे मारता, फिर उसे बेचता, ये उसका रोज का काम था। मजे की बात देखिए कि दुकान के बाहर ही एक पिंजरा था, उस पिंजरे में ही उसने सारे कबूतर बंद किए हुए थे और उसी में उसके लिए चुगा डाला हुआ था उन कबूतरों के लिए, ठीक, उन्हीं में डाला हुआ था। और जिस कबूतर को वो निकालता था मारने के लिए, सिर्फ वो शोर मचाता था, बाकी के सारे कबूतर आराम से दाना खाते रहते थे, आराम से, कोई उसकी तरफ देखता भी नहीं था। बोले मरेगा तो वो, हम तो आराम से दाना खा रहे हैं। और वो उनको दाना कब तक मिल रहा है? जब तक उस कसाई का हाथ उस कबूतर पे नहीं जा रहा है। और ये स्थिति हम सबकी है इस समय भारत में।
जो रोड पे शोर मचा रहा है वो शायद कबूतर की जगह है, वो हल्ला मचा रहा है, वो उसको दर्द हो रहा है, वो रो रहा है, लेकिन बाकी के कबूतर चुपचाप आराम से दाना खा रहे हैं। कब तक? बोले जब तक उनके ऊपर हाथ ना आ जाए। इस वोट की राजनीति में बचेगा कोई नहीं, याद रखिएगा। अगर हम देश की अखंडता बना के रखना चाहते हैं, मैं ये बात हिंदुओं के लिए कह रहा हूं, बचेगा कोई नहीं। वो कबूतर की तरह हैं हम सब, कभी ब्राह्मण के नाम पे, कभी ठाकुर के नाम पे, कभी बनिया के नाम पे, कभी शूद्रों के नाम पे, दलितों के नाम पे, हमको बार बार ऐसे ही ठगा जाएगा, ऐसे ही हमको कबूतर की तरह बलि चढ़ा दिया जाएगा। मैं आप सबसे प्रार्थना कर रहा हूं, अब एक हो जाइए, अब एक होना है, हम सबको एक होना है। एक होके अगर हमें अपनी जान बचानी है, हम सबको एक होना होगा, एक बैनर के तले आना होगा। ये मैं देख रहा हूं अभी से सब लोग अलग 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 ढिंढोरा पीट रहे हैं। क्या जरूरत है ढिंढोरा पीटने की? आप सब युवाओं से मेरा निवेदन है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसे और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। अब सुन लीजिए निर्णय, आप सबकी सलाह के अनुसार, जो भी लोग आप लोगों ने आइडिया दिया है उसके अनुसार अखंड भारत मिशन, अखंड भारत मिशन सबको साथ में लाएगा। जो अभी अलग-अलग बैठे हैं, कोई कुछ कोई कुछ कर रहे हैं, इन सबको अलग से एक जगह पे लेके आएंगे और एक जगह पे लाकर सबसे पहला मेरा ध्यान है मध्य प्रदेश में, नवंबर में इलेक्शन है। मैं सबसे कह रहा हूं, अगर एक महीने में सरकार हमारी बात मान लेती है तो हम कथा ही करेंगे, जहां है वहीं रहेंगे। और अगर एक महीना जो बचा हुआ उसमें बात नहीं मानती है, पहली बात तो ये निश्चित है कि पार्टी बनाएंगे। ब्रेकिंग न्यूज चला सकते हैं आप लोग, पार्टी बनाएंगे। अखंड भारत मिशन, हम लोग पार्टी बनाएंगे, अपने लोग मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ाएंगे। मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, फिर से सुन लो, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, हमारे लोग चुनाव लड़ेंगे, मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे, एक झंडे के तले हम सब मिलकर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, मेरे लोग चुनाव लड़ेंगे। 19 में भी चुनाव लड़ा जाएगा, पूरे देश में जहां जहां हमें लगेगा हम वहां इलेक्शन लड़ेंगे, हमारी पार्टी होगी। लेकिन ये काम किसके लिए होगा आप जानते हैं। अगर हमारी बात एक महीने में मान ली तो मैं और मेरे लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे। मुझे तो लड़ना ही नहीं, मेरे लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे। और अगर नहीं मानी गई, सरकार ने इस बात को नहीं माना कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पहले जांच हो, सात दिन में जांच पूरी हो, दोषी को सजा हो, निर्दोष को बरी किया जाए, अगर ये बात हमारे सरकार के लोग, हमारे विपक्ष के लोग इस मुद्दे को नहीं उठाते हैं और इस बात में हमारा साथ नहीं देते हैं, तो मध्य प्रदेश का चुनाव अखंड भारत मिशन, सारी सभाएं एक जगह पर खड़ी होकर चुनाव लड़ेंगी। और चुनाव में हम अपने आदमी क्यों, अभी क्यों लड़ेंगे, हम पार्टी क्यों बना रहे हैं? पार्टी हम इसलिए बना रहे हैं कि अदरवाइज अगर हम लोग, हमारे आदमी उन सदनों में नहीं पहुंचे तो ये क्या करेंगे, ये ऐसे ही कानून बनाते रहेंगे। ऐसे कई कानून इस सदन में बन चुके हैं जो नहीं बनने चाहिए थे, जो ना हमारी देश की अस्मिता के लिए अच्छे हैं, ना देश की अखंड, अखंडता के लिए भी वो पूर्ण नहीं। जैसे sc/st, जैसे वो आ, कई चीजें मैं अभी नहीं उठाऊंगा क्योंकि और फिर विषय उठ जाएंगे, वो नहीं चाहता हूं मैं कोई और विषय हो। तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा, एक महीने में अगर हमारी सरकार बातें नहीं मानती है तो हमारे सारे लोग मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे।